हेलो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार साधरन से कोलगेट की मदद से हम अपने चेरे के दात तपों और पुराने से पुराने कालापन को दूर कैसे कर सकते हैं अगर आपके चेरे पर पिंपल्स मुहासे हैं तो उनकी समस्या को भी कैसे दूर कर सकते हैं कोलगेट और ग्लो एंड लवली क्रीम की मदद से देखिए आपको पता होगा कि टूथ पेस्ट सिर्फ दातों को चंकाले के नहीं होता है बलकि यह हमारे चेरे के मुहासों को अठा कर हमारे चेरे की सुंदरता को बढ़ाने में भी उप्योग में लाया जाता है तो चलिए नुस्ता बनाना इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें एक साफ कटोरी की जरुवत पड़ेगी तो वह हम ले लेंगे अब इस कटोरी में हम इतनी मात्रा में सफेद वाला सादर साथ कोल्गेट ले लेंगे कोल्गेट में ऐसे पोशत तत्व होते हैं जो हमारे मुहासों को चेरे से जट से अठा देता है अब इसमें हम थोड़ी मात्रा में ग्लो एंड लवली क्रीम लाएंगे क्योंकि ग्लो एंड लवली क्रीम में मल्टी बिटैमेंस होते हैं जो हमार चहरे पर pimplez पहला करने वाले किटानुओं और को मारती है देख लेगे, इतनी मात्रा हैं में हम glow & lovely क्रीम की मात्रा ले लेंगे सब्सक्राइब क्राइबु सरी जो हमें तीसरा इंग्रेडियंट जो चाहिए घुलाब जल सब्सक्राइब करया करते है चया हमारे उसका बनकर तैयार है, गुलाबज़ हमने इसमें एड इसलिए किया, ताकि ये हमारे रोंचित्रों में मेल को फुला दे, और हमारा काम आसान करते, और कोलगेट और ग्लो एन लवली जो क्रीम लिया है, वह हमारी तुच्छा को अच्छे से एक्सॉलियट करेगी, और हमारी इसकिन से, महां से, आपके कितने भी पुराने पुराने से कालापन, दाख, धबबे, चेरे के सभी समस्यां को दूर कर देगी है, कोलगेट, तो देखे इस तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे, जब आप अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, तो फियर एन लवली जो क्रीम हमन पिंपल्स हैं तो वो दाने हैं तो वो सभी हटना इस्टार्ट हो जाएंगे और हफते में तीन से चार दिन तक जब आप इस पेश्ट को अपने चेहरे पर यूज करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका चेहरा गोरा और चमकदार हो गया है और जो आपके चेहरे पर पिंपल्स और एकने के निसान थे वह भी दूर हो गया है तो वीडियो काफी अच्छा बन गया है तो इस चीज में हमने ग्लो एंड लवली क्रीम, कोलकेट और गुलाबचल का प्रयोग किया तो ऐसे ही वेड़ सारे नुसके आपके लिए लेकर आता है रहता हूँ तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और इस वीडियो को जासे ज़्यादा सेयर कर दीजे धन्यवाद